हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व के मैथ के चैप्टर नंबर सेवन के exercise 7.1 का, है ना। इससे पहले इसका इंट्रोडक्शन कराया जा चुका है, I hope आप सबने देखा होगा उसको। तो अब हम लोग इसका क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही आसान तरीके से इसको बनाएंगे हम लोग, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट समझा हुआ है, फॉर्मूला अगर आता है तो इसको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है ना। सो, पहला क्वेश्चन देखें, कह रहा है कि फाइंड एन एंटी डेरिवेटिव और इंटीग्रल, है ना। मैंने बताया था कि integration को हम लोग एंटी डेरिवेटिव भी कहते हैं। Of the following method by the method of inspection, है ना, बाय मेथड ऑफ इंस्पेक्शन। अब इंस्पेक्शन मेथड से बनाना है, इसका मतलब कि आपको अभी फॉर्मूला पता नहीं है। समझ लीजिए एक तरीके से आपको फॉर्मूला पता नहीं है, आपने बताना है कि इसका integration क्या होगा। देखिए, अगर आपसे इसका integration पूछे तो आप सिंपल सा बता सकते हैं, नहीं साइन एक्स का हो जाता है माइनस कॉस एक्स, है ना, प्लस सी। लेकिन इसने आपसे कहा है कि मेरे मेथड ऑफ इंस्पेक्शन लगाना है। देखिए, ये जो है सवाल बोर्ड से रिलेटेड नहीं है, बोर्ड में इस टाइप का सवाल नहीं आता है कि आप मेथड ऑफ इंस्पेक्शन से लगाइए। आपको सिंपल पूछेगा साइन टू एक्स का integration क्या है, वो आप बना देंगे फॉर्मूला से। लेकिन चूंकि यहाँ पूछ चुका है तो आपको करना होगा यहाँ उसके हिसाब से। तो उसका तरीका क्या है, तो मैंने आपको बताया था, देखिए मैंने आपको बताया था भाई ऐसा होता है, integration में बताया था कि integration को कहते हैं एंटी डेरिवेटिव। मतलब क्या है कि डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है ना। जैसे मैंने बताया था कि देखो भाई ऐसा होता है कि अगर आपके पास बोला जाए कि साइन एक्स का डिफरेंशिएशन होता है कॉस एक्स, है ना। इसका मतलब मैं कह दूं कि कॉस एक्स को, इस वाले को इंटीग्रेट करूं तो यहाँ आएगा सिर्फ साइन एक्स प्लस सी, है ना। ये साइन एक्स और प्लस सी आप जानते हैं कहाँ से आता है, ठीक है ना। यहाँ पे कांस्टेंट भी हो सकता है। तो ये इसका मतलब कि इसका अगर डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं आप, है ना, डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो ये आ रहा है, जबकि इसका integration कर रहे हैं आप, है ना, integration कर रहे हैं आप तो ये आ रहा है, या एंटी डिफ्रेंशिएशन कह सकते हैं, है ना। तो इसमें आपको मेथड ऑफ इंस्पेक्शन में सोचना है कि आप किसका, ठीक है ना, डिफ्रेंशिएशन करें, आपने, ठीक है ना, किसका डिफ्रेंशिएशन करना है कि आपका आंसर साइन टू एक्स मिले, ठीक है ना। आपने किसका डिफ्रेंशिएशन करना है कि आपको साइन टू एक्स मिले, है ना, तभी ना आप कह देंगे कि ये integration ये हो जाएगा।
तो अब देखिए साइन टू एक्स है तो हम जानते हैं फॉर्मूला डिफ्रेंशिएशन का कि कॉस एक्स का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, वो होता है माइनस साइन एक्स, नहीं होता है, और हमको टू एक्स चाहिए तो कॉस टू एक्स का हो जाता है माइनस साइन टू एक्स और टू एक्स का हो जाएगा सिर्फ टू, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि भाई देखिए ऐसा होता है कि अब दिक्कत ये है ना, यानी इसका integration करना, आप इसका डिफ्रेंशिएशन करना है ना कॉस टू एक्स का, तो ये मिल जाएगा। क्या मिलेगा, देखिए आपको ये चाहिए साइन टू एक्स, इसका मतलब सिर्फ ये चाहिए, तो ये जो माइनस मान है, ये जो टू है वो नहीं चाहिए यहाँ पे, तो इसको हटाना पड़ेगा आपको। तो इसको हटाने का मतलब क्या है, इस वाले को मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो डी अपॉन डी एक्स जो बनेगा, ठीक है ना, cos two x minus two, ठीक है ना, डन है। इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो मान लीजिए साइन टू एक्स आएगा। अब मैंने पहले बताया कि भाई आप को इंस्पेक्शन से बनाना है तो आप चेक करें कि किसका डिफ्रेंसिएशन करें तो आपका साइन टू एक्स आ रहा है। चूँकि अगर आप इस वाले का integration करेंगे तो ये आ जाएगा, है ना, ठीक है। तो हम कर क्या रहे हैं, हमने देखा यहाँ पे कि भाई कॉस टू एक्स डिवाइड में माइनस टू, है ना, इसका हमने डिफ्रेंसिएशन किया तो साइन टू एक्स आया। इसका मतलब साइन टू एक्स का integration, साइन टू एक्स का जो integration होगा डी एक्स इस वाले का, ठीक है ना, integration क्या हो जाएगा भाई, देखिए इसका डिफ्रेंसिएशन ये, तो इसका integration ये है ना, तो ये हो जाएगा ना minus cos two x divide two और प्लस में सी, integration में सी आता है, क्योंकि यहाँ पे प्लस में हम फोर फाइव कुछ भी रख सकते हैं जिसका वैल्यू तो ज़ीरो मिलेगा। आई होप आपको समझ में आया होगा, ये मेथड ऑफ इंस्पेक्शन से निकल गया है, तो आप लिख भी सकते हैं, ठीक है ना, चाहे तो कि एंटी डेरिवेटिव है ना, anti derivative of sine two x is minus cos two x by two plus c, ठीक ना, because the derivative of minus cos two x by two plus c is sine two x. Done है, आगे देख लेंगे। दूसरा क्वेश्चन क्या कहा, फिर सेम है, है ना, कुछ खास तो है नहीं। देन आपसे फिर कहा है कि आप बताइए कि कॉस थ्री एक्स है ना, क्वेश्चन आपसे कहा है कॉस थ्री एक्स का, cos three x d x, इसका आपको एंटी डेरिवेटिव निकालना है ना, एंटी डेरिवेटिव। अच्छा एंटी डेरिवेटिव चाहिए आपको, तो हम जानते हैं, मैंने अभी बताया कि भाई करेंगे क्या आप, आप सोचेंगे कि आपने किसका डिफ्रेंशिएशन करना है कि ये कॉस थ्री एक्स आए, अब कॉस थ्री एक्स है ना जी, ठीक है ना, इसका मतलब आपको समझ में आना चाहिए कि साइन थ्री एक्स का करेंगे साइन का कॉस हो जाता है। तो आप यहाँ पे कर लें भाई कि यहाँ पे साइन थ्री एक्स का होता है कॉस थ्री एक्स, है ना। और एक बात और समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे थ्री एक्स का क्या हो जाता है, थ्री हो जाता है, ठीक है। लेकिन हमको चाहिए सिर्फ कॉस एक्स, ये चाहिए, ये नहीं चाहिए। ये किधर जाएगा, डिवाइड जाएगा, है ना। यहाँ पे डी एक्स कर सकते हैं इस तरह से, डी अपॉन डी एक्स, मतलब डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, तो वन बाई थ्री हो जाएगा साइन थ्री एक्स, यही आएगा। तो इसी चीज़ को आप यहाँ पे लिख दें कि भाई यहाँ पे आएगा sine three x divide three. अब हम समझते हैं कि आपको समझ में आ रहा है कि हम कर क्या रहे हैं भाई। आपने कहा कि derivative of sine three x plus three is equal to, आप कह सकते ना है कि derivative, derivative of sine three x by three बराबर होता है कॉस थ्री एक्स का। हेंस, है ना, it applies hence a anti derivative, है ना, anti derivative, anti derivative of cos three x will be क्या हो जाएगा भाई, यही ना हो जाएगा, ये डेरिवेटिव इसका, तो ये जो होगा एंटी डेरिवेटिव इसका विल बी क्या होगा भाई, sine three x by three plus में सी। तो आई होप आपसे पूछेगा कि कॉस थ्री एक्स का integration यानी एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, तो आप कह देंगे साइन थ्री एक्स, है ना, क्या कहेंगे भाई, sine three x by three plus c. आ गया। फॉर्मूला से निकालना बड़ा इजी है, कोई बड़ी बात नहीं है। और आपको इस टाइप का क्वेश्चन नहीं देने वाला है बोर्ड में, ये बात भी समझ में आनी चाहिए आपको। आगे देख लेंगे, क्वेश्चन जो कह रहा है, कह रहा है ई का पावर टू एक्स, है ना। अब सिंपल है, आप ज़्यादा समझाने की ज़रूरत तो है नहीं। ई का पावर टू एक्स है ना, तो देखिए आपने किसका इन डिफ्रेंशिएशन करना है कि इनकी का पावर टू एक्स है, तो हम फिर समझते हैं, क्या समझते हैं भाई कि अगर आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे ई का पावर टू एक्स का, तो यहाँ आएगा ई का पावर टू एक्स इंटू में टू, ये टू नहीं चाहिए, नीचे कर देंगे, तो मतलब क्या आया है ई का power two x by two, इसका डिफ्रेंशिएशन ये, तो इसका integration ये, सिर्फ प्लस में सी आएगा, है ना। तो इसका मतलब मैं कर दूँ डायरेक्ट, ठीक है ना, कि ई का power two x d x का जो integration होगा वो होगा ई का power two x by two plus में सी, कोई दिक्कत तो है नहीं। आगे देखिएगा भाई क्वेश्चन में क्या क्वेश्चन है आगे, क्या है फोर नंबर कह रहा है ए एक्स प्लस बी का पावर दो। देखिए फिर वही बात कि आपने किसका डिफ्रेंशिएशन करना है कि ए एक्स प्लस बी का पावर दो आए। देखिए पावर दो आ रहा है, इसका मतलब डिफ्रेंशिएशन करने पे पावर दो कब आता है, जब इस किसी चीज़ का पावर एक तीन हो, है ना, ज़्यादा हो ना, क्योंकि आप जानते हैं एक्स का पावर तीन का होता है, ठीक है, थ्री एक्स का स्क्वायर, एक्स का पावर तीन, एक्स का पावर दो, हमको एक्स का पावर दो चाहिए, तीन करना पड़ेगा। तो आप एक तो बात समझ में आ गया है ना कि हम किसको लेने के, के चक्कर में है भाई, तो हम लेने के चक्कर में जो है वो पावर तीन को है ना, मतलब क्या है कि d upon d x A x plus B का पावर थ्री आएगा, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या आता है भाई, three A x plus B का पावर दो, और देखिए ध्यान से इस वाले का भी ए का ए, एक्स का वन, बी का ज़ीरो, इसका मतलब कि आपको सिर्फ ये चाहिए, यानी ए जो है थ्री है वो नहीं चाहिए, डिवाइड में जाएगा तो कुछ ऐसा हो जाएगा ए एक्स प्लस बी का पावर तीन डिवाइड में थ्री ए, ये होगा ए एक्स प्लस बी का पावर दो। इसका डिफ्रेंशिएशन ये, तो इसका integration ये, तो integration ऑफ दिस है ना, लिख सकते हैं ना यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा लिख दीजिएगा ए एक्स प्लस बी का पावर तीन नीचे में थ्री ए, तो इसका मतलब इसका integration आप डायरेक्ट लिख सकते हैं ना भाई, कि अगर आपसे पूछे ए एक्स प्लस बी का पावर दो डी एक्स का integration क्या होगा, तो आप ए एक्स प्लस बी का पावर तीन कहेंगे, नीचे में थ्री ए प्लस में सी तो आना ज़रूरी है, है ना। और कौन सा भाई, फिफ्थ नंबर, फिफ्थ नंबर क्या कह रहा है भाई, देखिएगा फिफ्थ नंबर कहा आपसे, देखिए यहाँ पे दो दो वैल्यू है, साइन टू एक्स है ना, अभी निकाल चुके पहले वाले में, माइनस फोर ई का पावर थ्री एक्स है ना, ये भी ई का पावर टू एक्स निकाल चुका हूँ, है ना। तो अलग अलग कर लें, तो अलग अलग कर लेंगे तो हम देखेंगे कि भाई पहले वाले में हमको लाना है साइन टू एक्स, तो अभी हमने बात की थी भाई कि कॉस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन करो, कॉस टू एक्स का differentiation minus sine two x और टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन टू होता है। इसका मतलब अगर मैं इस वाले का डिफ्रेंशिएशन करने वाला हूँ तो ये वाला डिफ्रेंशिएशन जो ये मल्टीप्लाई में है वो डिवाइड में जाएगा, कॉस टू एक्स डिवाइड में माइनस टू, ये हो जाएगा साइन टू एक्स, है ना। और यहाँ देखिएगा एक और देखा जाए तो वो देखा जाएगा ई का पावर फोर एक्स। देखिए ये जो फोर ई का पावर थ्री एक्स है ना, माइनस तो बीच में फोर ई का पावर थ्री एक्स, ठीक है ना, ये करना है। देखिए फोर तो कांस्टेंट मान है ना, कांस्टेंट मान को छोड़ सकते हैं आप, वहाँ पे कांस्टेंट मान का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको चेक करना बस ई का पावर थ्री एक्स का integration क्या होगा, ठीक है ना। तो मैं जानता हूँ कि आप भाई किस को इन डिफ्रेंशिएट करेंगे, किस वैल्यू को डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ई का पावर थ्री एक्स है, तो हम जानते हैं ई का पावर थ्री एक्स को डिफ्रेंशिएशन करने पे ई का power three x into three x को थ्री आता है, लेकिन ओनली हमको ये चाहिए, ये नहीं चाहिए, ये नीचे जाएगा तो d upon d x e का पावर थ्री एक्स नीचे में तीन हो जाएगा बराबर ई का पावर थ्री एक्स आ गया। देखिए ये आया। अब ना आप जानते हैं कि इसका integration, इसका एंटी डेरिवेटिव ये आता है और इसका भी एंटी डेरिवेटिव ये आता है, है ना। तो मतलब क्या है कि आप लिख सकते हैं डायरेक्ट कि भाई अगर मैं पूछूं, ये पूछ रहा है आपसे कि बताइए sine two x minus four, ठीक है ना, अलग अलग कर सकते हैं ई का power three x d x को, है ना। इस वाले का एंटी डेरिवेटिव आएगा minus cos two x by two minus ये फोर तो छूट जाएगा, ई का पावर थ्री एक्स का क्या आ रहा है भाई, देखिए तो ई का पावर थ्री एक्स नीचे में थ्री प्लस में सी आंसर। आई होप आपको समझ में आया होगा कि एंटी डेरिवेटिव बनता कैसे है with the method of inspection, जाना बहुत इजी है, आराम से देख लीजिएगा ना, बड़ा इजी बन रहा है ना। आगे का क्वेश्चन देख लेंगे भाई, क्वेश्चन क्या कह रहा है। सो, अब देख लेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, है ना। देखिए अब कह रहा है कि फाइंड द फॉलोइंग, क्या कह रहा है, integral in exercise six to twenty. आराम से सिक्स टू ट्वेंटी तक आपको इंटीग्रल निकालना है भाई। पहला क्वेश्चन कहा है सिक्स नंबर, ठीक है ना, इंटीग्रल ऑफ फोर ई का power three x plus one d x. देखिए ध्यान से एक बात समझ लीजिए, पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। कभी भी ई का पावर एक्स का integration मैंने बताया आपको फॉर्मूला में कि ई का पावर एक्स प्लस सी होता है, बट अगर ई का power two x d x हो यहाँ पे, तो याद रखिए इसका भी टू एक्स प्लस सी सिर्फ एक्स के साथ जो भी कोफिशिएंट हो जाए, एक्स के साथ जो भी कोफिशिएंट हो जाए उसको नीचे में रख देते हैं, बस डिवाइड में, और कुछ नहीं। ये कैसे आया, क्यों आया, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा जब मैं 7.2 का इंट्रोडक्शन पढ़ाऊंगा कि कैसे आया है ये, ठीक है ना, आपको समझ में आ जाएगा। अभी सिर्फ समझना ये है कि ये ऐसे बनता है। मान लीजिए कि आपके पास साइन, ठीक है ना, थ्री एक्स डी एक्स हो, तो आप जानते हैं साइन एक्स का होता है minus cos three x plus c, है ना। साइन थ्री एक्स का माइनस कॉस थ्री एक्स, बस एक्स के साथ चूंकि थ्री है इसलिए डिवाइड में थ्री आएगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है ये, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, कह रहा है कि फोर, देखिए तरीका क्या बनाने का, आपने इसको इससे इंटू किया तो फोर ई का power three x d x आया, ठीक है ना। आपने इसको इससे इंटू किया, प्लस डी एक्स बन जा डी एक्स आया। देन आपने नंबर के बाद integration लगाना, नंबर के बाद integration, क्या भाई देखिए ध्यान से देखिए, नंबर के बाद integration और यहाँ पे यहाँ integration, दोनों चूंकि प्लस के साथ है, प्लस माइनस अलग अलग किया जा सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे फोर हो गया integration ई का पावर थ्री एक्स, है ना, यहाँ पे सिंपल सा लिख देते हैं बढ़िया से एकदम समझ में आना चाहिए आपको। अब आप आराम से integration सॉल्व कर सकते हैं, ई का पावर थ्री एक्स का ई का पावर थ्री एक्स और एक्स के साथ चूंकि थ्री है इसलिए डिवाइड में थ्री प्लस डी एक्स का एक्स प्लस में सी। डी एक्स का फॉर्मूला एक्स होता है, फॉर्मूला याद नहीं है तो जाके वीडियो में देख सकते हैं भाई, और फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे उसके बाद देखिए नंबर सेवन कह रहा है आपसे कि x square one minus one upon x square d x. हम जानते हैं ये इससे इंटू होगा, ये इससे इंटू होगा, ठीक है ना। तो एक्स स्क्वायर वन जाए x square minus x square one जाए एक्स स्क्वायर डिवाइड में एक्स स्क्वायर, यहाँ भी डी एक्स है, है ना, और यहाँ भी डी एक्स होगा क्योंकि डी एक्स भी सबके साथ है। ये दोनों कट गया तो यहाँ बचा x square d x minus, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन डी एक्स तो डी एक्स हो जाएगा। एक्स स्क्वायर का जानते हैं दो है, पावर एन, एक्स का पावर एन याद है ना, एक्स का पावर एन का फॉर्मूला होता है एक्स का पावर एन प्लस वन नीचे में एन प्लस वन प्लस में सी। इसका मतलब एक्स का पावर दो है तो यहाँ पे दो प्लस एक नीचे में दो प्लस एक है ना, माइनस डी एक्स का एक्स प्लस में सी, यहाँ पे एक्स का पावर दो एक तीन बाई तीन माइनस एक्स प्लस सी आप लिख सकते हैं। बात समझ में आई? बहुत इजी है integration, सिर्फ आदमी को लगता भारी है भाई, ठीक है ना। अगर आपने फॉर्मूला याद नहीं किया, अगर आपने थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नहीं समझा तो वो तो भारी लगेगा ही लगेगा। कुछ भी हो प्रैक्टिस करेंगे, फॉर्मूला याद रखेंगे, एकदम भारी नहीं है, बहुत ईजी हो जाता है, ठीक है ना। आगे देखते हैं। तो भाई क्वेश्चन नंबर जो है एट है। एट क्या कह रहा है, फिर देखिए सिंपल सा कहा है कि a x square plus b x plus c, साथ में डी एक्स इंटू, तो यहाँ भी इंटू कर दें, यहाँ भी इंटू कर दें और यहाँ भी इंटू कर दें। देन आपके पास integration है ना, देखिए ए भी कांस्टेंट है ना, ध्यान दीजिएगा एक चीज़ को कैसे बनाते हैं हम, a x square d x, ठीक है ना, plus b x d x और प्लस में सी डी एक्स है ना। ये सब integration के बाद नंबर, देखिए ये कांस्टेंट के बाद integration आएगा, कांस्टेंट के बाद integration आएगा, कांस्टेंट के बाद integration आएगा, ठीक है ना।
तो इसका मतलब क्या है कि आपको करना है तो ए छोड़ देंगे, एक्स का पावर दो का मैंने समझाया है, पावर एक जुड़ जाता है, दो के आगे तीन, जो यहाँ लिखाएगा वही नीचे लिखाएगा, प्लस बी हुआ, एक्स का पावर वन है, वन का मतलब वन प्लस वन टू हो जाएगा, नीचे में टू हो जाएगा, प्लस सी डी एक्स का एक्स हो जाता है प्लस सी, ये हो जाता है। अच्छा प्लस सी नहीं लेंगे यहाँ पे, आपको integration कांस्टेंट जो हो जाएगा के भी लिखा जा सकता है, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, क्योंकि आपको बिहार बोर्ड के ऑब्जेक्टिव में के देता है, ठीक है ना, ज़्यादातर के देगा, दे ज़्यादातर क्या देता ही के है, ठीक है ना। ये बात समझ में आया, कोई दिक्कत तो है नहीं, सिंपल सा बात है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नाइन नंबर है ना, मैंने आपको सिखा दिया है कैसे करना है। तो टू एक्स स्क्वायर लिखा आपने, डी एक्स वन जा डी एक्स कर दिया, plus E x D x one जा डी एक्स किया, देन आपको integration यहाँ रखना है, नंबर के बाद integration देना है, कांस्टेंट बाहर हो जाता है, ठीक है ना। टू हो गया, एक्स स्क्वायर का एक्स पावर थ्री नीचे में थ्री प्लस ई एक्स का फॉर्मूला ई एक्स ही होता है भाई, ई एक्स का फॉर्मूला ई एक्स होता है प्लस में सी, ये हो जाएगा आपका आंसर। जहाँ तक बात है इस वाले की, ठीक है ना, तो आप जान रहे हैं कि यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हैं ए पल माइनस बी का होल स्क्वायर, है ना। हम जानते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या लगता है भाई, वो लगता है ए का स्क्वायर है ना प्लस बी का स्क्वायर है ना minus two A then B, यही है, डी एक्स सबके साथ इंटू हो रहा है, ये दोनों तो कट गया। हम जानते हैं स्क्वायर से रूट ख़त्म, स्क्वायर से रूट ख़त्म, तो यहाँ बन गया x plus one by x minus two, है ना, ये हो गया। और सबके साथ डी एक्स इंटू है, यानी एक्स के साथ भी डी एक्स है प्लस डी एक्स बन जा डी एक्स, नीचे में एक्स integration लगा दें, माइनस टू के साथ भी डी एक्स बन जा डी एक्स, integration दो के बाद लगाया गया। देखिए एक्स का पावर वन है, पावर वन है तो दो बाई दो हो जाएगा, plus d x by x का फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला होता है log of mod of x, है ना, फॉर्मूला आपको लिखाया गया है, माइनस टू डी एक्स का एक्स प्लस में सी, ये हो जाएगा आंसर। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं इलेवन नंबर एंड ट्वेल्व, ये इलेवन नंबर क्वेश्चन है, इलेवन क्वेश्चन है, ठीक है ना। कह रहा है कि देखिए डिवाइड में ना है, सबसे पहली बात कि आपको एक दिमाग में रखना है बात कि ये integration में डिवाइड नहीं होता है भाई, डिवाइड रहे तो उसको हटाना होगा। तो मान लीजिए, तो हम ये जानते हैं कि नहीं जानते हैं कि a plus B by two को लिख सकते हैं a by two plus B by two, अगर प्लस सी बाई टू भी हो गया तो प्लस सी बाई टू कर दिया जाएगा, है ना, या माइनस कर दिया जाएगा। तो इसका मतलब कि यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, है ना, plus five x square divide में x square minus four x square, और साथ में सभी के डी एक्स है, है ना। इससे ये कटा तो यहाँ पे बच गया एक, एक बचा ना भाई, है ना, एक बचा। और यहाँ पे प्लस में इससे ये कटा तो ओनली फाइव बचा, माइनस में फोर, ये तो कट नहीं रहा है। देखिए ध्यान से देखिएगा कि जब भी नीचे में रहे तो वो डिवाइड में मैंने बताया नहीं होना चाहिए, तो वो ऊपर जाएगा। और हम जानते हैं कि नीचे में पावर अगर प्लस में है, ऊपर जाके वो पावर माइनस में बन जाएगा। dx इससे भी इंटू होगा, इससे भी इंटू होगा एंड इससे भी इंटू होगा। हम जानते हैं कि नंबर के बाद integration का साइन होता है, नंबर के बाद integration का साइन होता है। X का पावर वन, इसका मतलब पावर दो बाई दो दे दीजिए, प्लस फाइव डी एक्स का x हो जाता है, माइनस फोर एक्स का पावर, पावर कुछ भी हो उसमें पावर में एक जोड़ते हैं और उसी को नीचे लिख देते हैं प्लस में सी। जहाँ तक बात है इस वाले की, तो ये तो इसी तरह रह जाएगा, plus five x minus four, x का पावर माइनस वन हो जाएगा, नीचे में भी माइनस वन, दो में से एक घटेगा तो माइनस वन। आगे देखिएगा कि एक्स स्क्वायर नीचे में two plus five x minus, अच्छा ये वाला माइनस ये वाला माइनस कट गया, प्लस बना। अब फोर, ये एक्स का पावर माइनस में है ना, नीचे आएगा तो फिर से आ जाएगा प्लस में, प्लस में सी। आई होप आपको समझ में आया होगा। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं इसका ट्वेल्व नंबर से और वो ख़त्म करेंगे हम लोग वहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।